आज पास्ता से बनाते हैं बिल्कुल नई रेसिपी, जिसे खा करके आप बर्गर और बाहर से पिज़्ज़ा ऑर्डर करना भूल जाएँगे। इतना बढ़िया टेस्ट है इसका और बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाएगा। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इसके दीवाने हो जाएँगे। तो इस वीडियो को देखते हुए आपको अच्छी लगे तो आप इसे लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो सबसे पहले पास्ता उबालेंगे। एक पतीले में पानी डाला है मैंने, उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच डाल देंगे रिफाइंड ऑयल और ढक्कन लगा करके पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। अब पानी यहाँ पर उबल चुका है, इसमें डाल देंगे पास्ता। 200 ग्राम यहाँ पर मैंने पास्ता लिया है। इसे पानी में डाल देंगे और इसे कवर कर देंगे और पास्ता को लगभग 90 परसेंट कुक करना है हमें। तो यहाँ पर देख सकते हो पास्ता लगभग 90 परसेंट कुक हो चुका है। इस तरीके से दबा करके देख लीजिए, पास्ता बिल्कुल डन है। इसे पानी से छान लीजिए और ठंडे पानी से अच्छे से इसे धो दीजिए ताकि जो स्टार्च है इसमें अच्छे से निकल जाए और पास्ता एक जगह चिपके नहीं। इस तरीके से एक बड़े से बर्तन में फैला करके डाल दीजिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल अलग अलग फ्रेश फ्रेश हमारा पास्ता है। अब एक बाउल में दो अंडे तोड़ ले, दो या तीन जितने अंडे डालना है डाल सकते हो, जितनी क्वांटिटी में आपको पास्ता बनाना है। तो मैंने यहाँ पर एक आदमी का नाश्ता बनाना है, दो अंडे लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च डाल देंगे और आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दीजिए और ऑरिगेनो डाल लीजिए आधी चम्मच। अब अच्छे से अंडे को फेंट लीजिए, मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ पर अंडे अच्छे से मिक्स हो गए हैं, सारे मसाले मिक्स हो गए हैं। अब पास्ता ले लीजिए एक बाउल में और इसमें एक चम्मच मेयोनीज या फिर फ्रेश दूध की मलाई मिक्स कर दीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पर मायो भी मैंने मिक्स कर दिया है। अब पैन गरम होने के लिए रखेंगे। पैन में डाल देंगे बटर लगभग दस ग्राम। बटर पिघल जाए तो चारों तरफ़ इस तरीके से पैन के अंदर घुमा घुमा करके लगा दीजिए, पूरा पैन कोट हो जाना चाहिए। अब इसमें ग्रीन वेजेस डाल देंगे। तो थोड़े से शिमला मिर्च डालूँगी मैं। यहाँ पर देख सकते हैं सब्जियाँ की क्वांटिटी आप बढ़ा घटा सकते हैं। टमाटर डाल देंगे कटा हुआ और कटा हुआ प्याज डाल देंगे इस तरीके से। अलग अलग करके प्याज को गोल गोल काटिए और डाल दीजिए, जैसे कि हम पिज़्ज़ा की टॉपिंग लगाते हैं। सब्जी की क्वांटिटी जितना खाना चाहे आप बढ़ा घटा सकते हैं, जितनी सब्जी डालेंगे उतना ही हेल्दी बनेगा। तो सब्जी यहाँ पर डल गई है। अब ऊपर से पास्ता को फैला करके डाल देंगे, पूरे सब्जियों को ढक देंगे पास्ता से।
जैसा कि मैंने बताया, मैं यहाँ पर एक आदमी का नाश्ता प्रिपेयर कर रही हूँ। आप जितनी बड़ी और जितनी क्वांटिटी में बनाएँगे, अंडे उसके हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो। अब एक चम्मच इस पर टोमेटो केचप डाल देंगे। आप बहुत कुछ इसमें मसाले डाल सकते हैं, देसी मसाले, पर इसे पिज़्ज़ा का टच मैंने दिया है, बिल्कुल नई रेसिपी है। तो सिंपल बनाएँगे तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बच्चे बहुत पसंद करेंगे। अब फेंटे हुए अंडे को इस तरीके से चारों तरफ़ डाल दीजिए। पास्ता के ऊपर अच्छे से अंडे से ढक देना है। अब यहाँ पर ढक्कन लगा दीजिए, गैस का फ्लेम स्लो कर दीजिए और तीन से चार मिनट एक तरफ़ से इसे पकने दीजिए। ढक्कन हटा देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर अंडे नीचे तो पक ही गए होंगे और ऊपर भी अच्छे से पक गए हैं। अब एक बार पलट के इसे पका लेते हैं। तो इस तरीके से ढक्कन में निकाल लीजिए। जिस ढक्कन से हमने ढका था उसी में निकाल लेती हूँ मैं। और फिर पैन को वापस रख दीजिए और इसे पलट करके दूसरी तरफ़ से डाल दीजिए। ये टूटेगा भी नहीं क्योंकि दोनों तरफ़ से अंडे जो हमने डाले थे वो पक गया है, उसका ऑमलेट फॉर्म में आ चुका है। अब पलट करके फिर से एक बार ढक्कन लगा दीजिए और दो से तीन मिनट दूसरी तरफ़ से भी स्लो फ्लेम पर पकने दीजिए। अब ढक्कन को हटा देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पास्ता ऑमलेट बन करके तैयार है। हेल्दी भी, टेस्टी भी, पिज़्ज़ा का भी टेस्ट आएगा, बर्गर का भी टेस्ट आएगा और पास्ता तो ऑलरेडी पास्ता है ही। क्रीमी क्रीमी बढ़िया सा पास्ता ऑमलेट बन करके तैयार है। अब सीधी तरफ़ पलट करके थोड़े से इस पर मसाले डाल लीजिए, चिली फ्लेक्स डाल लीजिए, टोमेटो केचप डाल लीजिए, जो आपको पसंद है चिली सॉस डाल सकते हैं, हरी चटनी भी इवन लगा सकते हैं। और इस तरीके से कट कीजिए और गर्मा गर्म इसे इंजॉय कीजिए। बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिए, नाश्ता कीजिए, टी टाइम में स्नैक्स खाइए, बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाना उतना ही आसान है। फटाफट से बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में एक कमेंट तो ज़रूर देना दोस्तों। कैसी लगी अपने विचार शेयर करना। मिलते हैं ऐसे ही दूसरी रेसिपी के साथ। नमस्कार।